हम बच्पन से ही एक सवाल सुनते आ रहे हैं यह सवाल है कि पहले मुर्गी आunts या अंडा लेकिन अब इस सवाल का उत्तर मिलगया है वज्यारिकों ने इसका पता लगा लिया है कि दुनिया में पहले मुर्गी आए या अंडा पहले ये सवाल लोगों को दुविधा में डाल देता था किसी से भी आप पूछिए कि बताओ पहले मुर्गी आया है या अंडा आया तो कोई बता नहीं पाता था लोग समझ नहीं पाते थी कि इसका जवाब क्या देना है लेकिन वैग्यानिकों ने अब लोगों के कन्फूजन को दूर कर दिया है वैग्यानिकों ने पहले मुर्गी आया ये अंडा इस सवाल का जवाब पूरे तरक के साथ दिया है United Kingdom के Sheffield और Warwick University की प्रोफेसरस ने पहले मुर्गी आयी ये अंडा के सवाल के उत्तर को खोजने के लिए इस पर काफी रिसर्च किया है लंबे समय तक रिसर्च करने के बाद वैग्यानिकों को आखिरकार काम्याबी मिल ही गई और उन्होंने इस बड़े प्रशने के उत्तर को खोज लिया अपने इस उत्तर को सच साबित करने के लिए वैग्यानिकों ने कई तर्क भी दिये वैग्यानिकों के इस रिसर्च से पता चला है कि दुनिया में पहले मुर्गी आयी थी और बाद में अंडा आया था सबसे खास बात यह है कि मुर्गी के बिना अंडा पैदा हो ही नहीं सकता रिसर्स में पाया गया है कि अंडे के खोल में वो क्लाइडन नाम का एक प्रोटीन होता है जिसके बिना अंडे की खोल बन ही नहीं सकती सबसी बड़ी बात ये है कि ये प्रोटीन सिर्फ और सिर्फ मुर्गी के गर्भाशे में ही बनता है इसलिए जब तक मुर्गी के गर्भाशे से ये प्रोटीन अंडे के निर्माण में इस्तमाल नहीं होगा तब तक अंडा नहीं बन सकता है इस बात से अब ये साफ हो चुका है दुनिया में पहले मुर्गी आई थी जिसके बाद अंडा आया था इस दुनिया में जब मुर्गी आई तब उसके गरभाशा में वो क्लाइडेन बना जिसके बाद ये प्रोटीन अंडे की कोल में पहुँच गया इस रिसर्च के मुख्य वैक्यानी डॉक्टर कोलिन फ्रीमैन का कहना है इस सवाल काफी समय से लोगों को परिशान कर रहा था कि आखिर दुनिया में पहले मुर्गी आई या अंडा लेकिन वैक्यानी को उन्हें सबूत के साथ इसका जवाब खोज निकाला है तो अब आप जान चुके हैं ना कि पहले मुर्गी आई की अंडा अब आपसे अगर कोई पूछे कि बताओ पहले मुर्गी आई अंडा तो पूरे एक्जामपल देके आप उसको अच्छे से समझा देने कि भाई पहले मुर्गी आई फिर अंडा आया जाते जाते इस चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाईए ताकि हम आप से फिर दुबारा मिल सकें तैंक यू